Hello everyone, so welcome back to UpVilla Update और फिर से आपका स्वागत है एक बार हमारे चैनल के अंदर। तो जैसा कि आज की वीडियो किस रिगार्डिंग होने वाली है, ये कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। ये वीडियो होने वाली है CUET 2022, जो कि पीजी और यूजी कोर्सेज दोनों टाइप की एग्ज़ाम्स जो डी CUET की हो रही है, उससे रिगार्डिंग एक नया अपडेट आया है, उसके रिगार्डिंग ये वीडियो होने वाली है। ठीक है, सो इसके अंदर हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं पहले तो यूजी कोर्सेज़ के बच्चों के लिए एक नई अपडेट आई है, उनके एग्ज़ाम डेट्स आई है। ठीक है, जो एक नया अपडेट आया है उसके लिए एकदम फाइनल क्लैरिफिकेशन वाली डेट्स तो नहीं है, बट यहाँ पर यहाँ किसी जो ऑफिशियल है उसने, जो CUET का ऑफिशियल है उसने किसी मीडिया को अपनी डेट्स बताई है, टेंटेटिव डेट्स की इस दिन यहाँ पर CUET होने वाली है। उस न्यूज़ आर्टिकल के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। उसके साथ साथ हम पीजी कोर्सेज़ के भी डेट्स बात करेंगे, ठीक है, कि रजिस्ट्रेशन कब तक था उनका और फिर उनकी Correction window कब खुलेगी। ठीक है, अगर हम यूजी कोर्सेज़ की बात करें तो यूजी कोर्सेज़ के एप्लीकेशन फॉर्म तो 31 मई को ही क्लोज़ हो गए थे और उनका जो Correction window था वो भी ऑलरेडी क्लोज़ हो चुका है। सो हम लोग के जो स्टूडेंट्स हैं उन्हें सिर्फ डेट्स की ज़रूरत है, तो उस डेट्स की हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। सो आपसे इतनी ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपको CUET से जुड़ी हर खबर आपको इस चैनल पर मिल जाएगी टिल काउंसलिंग और रिज़ल्ट तक। ठीक है, और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट करके पूछिएगा। ठीक है, सो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो आपको पता ही होगा इस बैच के बारे में। हमने एक बैच चलाई थी जो कि super 30 के नाम से थी। ये उन बच्चों के लिए थी जिन जो मेनली जो पीजी कोर्सेज़ के बच्चे थे जो एमबीए के लिए परस्यू कर रहे थे। स्पेशली मैं आपको बता दूं कि ये बैच उस लिए थी जिसके लिए जिसका भी सब्जेक्ट जो है उसके अंदर quantitative ability, verbal ability and language comprehension and quantitative and logical reasoning के क्वेश्चंस आने वाले हैं। ये उन टॉपिक्स को पढ़ाने वाले जो uh, जिसके भी है, जो भी पेपर में, जिसके पेपर में ये वाले टॉपिक्स हैं, मेनली एम एम बी ए के पेपर्स में ये जो टॉपिक्स है वो है, इसीलिए उसको स्पेसिफाई किया गया है। जिसको भी ये टाइप का सिलेबस है उसके लिए जो लाइव क्लासेस रखी गई है। इस लाइव क्लासेस के अंदर क्या-क्या मिलेगा, कैसे कैसे मिलेगा और कितने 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 की है ये लाइव क्लास। ये कोई हज़ारों की क्लास नहीं है जैसे बाकी यूट्यूब चैनल्स पर चल रही है, ढाई हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार की क्लास नहीं है ये बिल्कुल भी। ये चीपेस्ट क्लास आपको यूट्यूब पर मिलेगी। सो इसके बारे में एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन मैं आपको जल्दी से दे देता हूँ। ठीक है, सो यहाँ पर जो होने वाला था live inter live interactive classes on Meet, ये हमने डिसाइड किया था। बट ऐसा हुआ था कि बहुत सारे बच्चे चाहते थे अलग-अलग टाइम पर लाइव क्लास, जो कि पॉसिबल नहीं था। बट हम चाहते थे कि सबको हम इसको टाइम प्रोवाइड करवाएं, तो हमने क्या कर दिया कि रिकॉर्डेड जो लेक्चर्स हैं उसको हमने वहाँ पर डाल दिया है, जिसकी प्राइवेट लिंक हम प्रोवाइड करते हैं जो भी बच्चा इसके अंदर इनरोल करता है। उसके साथ साथ हम लाइव डाउट सेशंस रखते हैं किसी एक दिन, वीक में, ताकि जिसको जो भी डाउट आ रहा है वो लाइव सेशन में आकर पूछ पाए हमसे, ठीक है। सो लाइव सेशन अभी तक तो हुआ नहीं है, अभी तक किसी भी बैच का लाइव सेशन होना बचा है। बाकी प्राइवेट लेक्चर जो हैं वो अब तक अपलोड हो चुके हैं, जिन बच्चों ने भी एनरोल किया है वो एनरोल कर चुके हैं। इसको स्टार्ट किया था तो हमने सोचा था कि इसमें सिर्फ थर्टी स्टूडेंट्स को ही हम एनरोल करने देंगे, बट हमने यहाँ पर थर्टी स्टूडेंट्स को एक्सपांड कर दिया है क्योंकि हम लाइव क्लास नहीं कर रहे हैं तो हौच पोच होने का जो रिस्क था वो नहीं है। सो थर्टी स्टूडेंट्स से ज़्यादा अगर इसमें कोई एनरोल करना चाहता है, आप अभी भी अगर एनरोल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको गूगल फॉर्म की लिंक मिल जाएगी, अगर नहीं मिलती है तो आप इस वीडियो के नीचे भी कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको notes as well as question solve करने को मिलते हैं इसके अंदर असाइनमेंट टाइम टू टाइम, ठीक है। सो हम प्राइसिंग की बात कर लें तो जो स्पेशल प्राइस का चल रहा है ओनली रुपीज़ टू फिफ्टी में आपको एनरोल करने के लिए इसमें चांस मिल रहा है। इस प्राइस में आपको कोई भी क्लासेस अवेलेबल नहीं होगी पूरे यूट्यूब के ऊपर। सो अगर आपके जो सब्जेक्ट्स हैं उसके अंदर वर्बल एबिलिटी या फिर लॉजिक रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एबिलिटी जैसे सिलेबस में सब्जेक्ट्स हैं जिसके लिए आप प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप इसके लिए ज़रूर एनरोल कीजिए। आपका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा क्योंकि आपको कहीं भी ऑर्गेनाइज कंटेंट नहीं मिलेगा ऐसा जो कि आपको यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है। सो ये हो गई हमारे क्लासेस की बात। अब हम चलते हैं अपने वीडियो के टॉपिक के ऊपर मेनली। तो देखिए हम यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे यूजी कोर्सेज़ के बच्चों के लिए, ठीक है। सो यूजी कोर्सेज़ के बच्चों के लिए सबसे पहले जब उन लोगों की एप्लीकेशन फॉर्म की डेट्स कंप्लीट हो गई थी इकतीस मई तक, तो उन्हें ये कहा गया था, ये नोटिफिकेशन दिया गया था कि फ़र्स्ट या फिर सेकेंड जुलाई के वीक में उनका जो पेपर है वो कंडक्ट किया करवाया जा सकता है, ठीक है। वो CUET के board members as well as N T जो है वो डिसाइड करेगा अपने ही सर्कमस्टेंसेस के बेस पर जब उनकी बैठक होगी, ठीक है। तो अभी रिसेंटली एक न्यूज़ आर्टिकल जो कि बहुत ज़्यादा बच्चों ने भी मुझे भेजा है बहुत सारे कि सर ये आर्टिकल मुझे मिला है, यहाँ से मिला है, वहाँ से मिला है, फेक है या रियल है, इसके ऊपर ये भी मिला है किसी लोकल वेबसाइट का वो आर्टिकल है जहाँ पर वो फ़ोटो एम्बेड थी, मैं आपको वो दिखाता हूँ। सो वो था ये स्क्रीनशॉट जो कि बहुत सारे बच्चों ने मुझे शेयर किया था। सो इसके अंदर बहुत सारे बच्चों को ऐसे डाउट्स थे। सो, इसके अंदर ऐसा लिखा हुआ था कि CUET 2022 के उपयोगकर्ता ने दैनिक उजाला को बताया कि इस वर्ष परीक्षा होने की संभावित तिथि सात जुलाई से ग्यारह जुलाई हो सकती है, ठीक है। ऐसा वहाँ पर कहा गया है, दावा किया गया है। अब ये ऑफिशियल न्यूज़ मिली जो है कि नहीं, ये यहाँ पर किसी भी वेबसाइट पर नहीं दिया गया है। उसके आगे ये भी लिखा है, हालांकि इसका फाइनल निर्णय अभी नहीं लिया गया है, इसी कारण बहुत बच्चों में इसकी चर्चा है। बहुत बोर्ड बहुत ही जल्द एनटीए के साथ बैठक कर अपना फैसला सुना सकता है। यहाँ पर ये आर्टिकल यहाँ पर लिखा गया था। अब ये फेक है या रियल है ये मुझे पता नहीं है, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत सारे बच्चों ने मुझे अलग-अलग लोगों ने स्क्रीनशॉट्स भेजे थे कि ये यहाँ पर वायरल है, वहाँ पर वायरल है, यहाँ पर आया था, वहाँ पर आया था, ठीक है। सो अभी हमें ऑफिशियल न्यूज़ तो कोई भी नहीं मिली है, बट हाँ फर्स्ट या सेकेंड जुलाई में होने वाला है पेपर। सो उसका जो मोस्ट प्रोबेबल डेट है वो यही हो सकती है सात से ग्यारह, बिकॉज देखिए एक दिन में पेपर कंडक्ट नहीं होगा, एनटीए कंडक्ट करवा रही है तो एनटीए पेपर का फ्लो करने के लिए फिर एनटीए क्या करती है कि उसको चार दिन में डिवाइड कर देती है और सारे बच्चों को अलग-अलग डेट्स आती है, सब बच्चों के एक दिन नहीं आती है, किसी किसी केस में एक ही दिन में भी सारे टेस्ट हो जाते हैं अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अप्लाइड कम हो तो, या सेंटर्स अगर अप्लाई ज़्यादा उन लोगों ने रखे हों तो। वो सेंटर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि किस स्टेट से, किस पर्टिकुलर जगह से कितने बच्चों ने अप्लाई किया है। अगर ज़्यादा बच्चों ने अप्लाई किया है तो उसको दो या तीन दिन में वो लोग डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं कि बच्चों का किसी को सात जुलाई मिलेगी डेट, किसी को आठ जुलाई मिलेगी, किसी को नौ जुलाई मिलेगी, अलग अलग। जैसे हमारा जे डबल ई मेन्स का एग्ज़ाम होता है अलग अलग डेट्स पर, चार दिन का जो उसके अंदर स्लॉट होता है उसके अंदर सबको एक एक डेट अलॉट होती है। तो मोस्ट प्रोबेबल डेट जो है वो ये हो सकती है कि जिसके अंदर आपको वो मिल जाए। ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ कि मोस्ट प्रोबेबल डेट ये हो सकती है, क्योंकि आर्टिकल सही हो सकता है, बिकॉज जुलाई में ही आपका रिजल्ट आना है, जुलाई में ही आपके जो मेरिट लिस्ट है वो बननी है और आपका आंसर की निकलनी है, ठीक है। सो इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, एटलीस्ट एक वीक का टाइम तो इसमें लगता ही है। तो अगर ये वाले लगभग ये वाली डेट होगी तभी जुलाई में ये सब कवर हो पाएगा, बिकॉज जो डी ए वी वी के जो काउंसलिंग भी स्टार्ट होते हैं या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी के काउंसलिंग स्टार्ट होते हैं वो बेसिकली स्टार्ट अगस्त में होते हैं, ठीक है, अगस्त में होने वाले हैं। सो अगस्त तक इनको अपना पूरा जो चार्ट है वो रेडी करना होगा सो दैट वो लोग एप्लीकेशन फॉर्म की तरफ बढ़ पाएँ, ठीक है। तो ये मोस्ट प्रोबेबल डेट है। सो ये इस डेट के हिसाब से आपको प्रिपरेशन करते हुए चलनी है अपनी और अपने आप को पहले से ही अच्छे से प्रिपेयर रखना है, ये बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो ये बात जो हो गई हमारी पीजी कोर्सेज़ के बच्चों के लिए हो गई, ठीक है। सो अब हम बात करेंगे इसके बाद यू सॉरी ये वाली जो बात हुई ये यूजी कोर्सेज़ के बच्चे के लिए हुई, अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज़ के बच्चों के लिए हुई। अब हम बात करेंगे हम पीजी कोर्सेज़ के बच्चों के लिए, ठीक है। सो हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। सो अगर आप पीजी कोर्सेज़ के स्टूडेंट हैं तो आपको इतना तो पता ही होगा कि रजिस्ट्रेशन आपके ऑलरेडी स्टार्टेड हैं और चलने वाले हैं 18 जून तक। 18 जून को भी कोई डेट है, शायद 12 बजे तक आप अपनी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब आपके एप्लीकेशन फॉर्म को एक्सेप्ट किया जाएगा, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चों से यहाँ पर पीजी कोर्सेज़ का एप्लीकेशन थोड़ा सा लेट आया था, इसलिए इतनी डेट तक चल रहा है ये। सो बहुत सारे बच्चों से मिस्टेक्स हो रही है एप्लीकेशन फॉर्म में और वो बहुत ही पैनिक कर रहे हैं, दूसरा एप्लीकेशन फॉर्म उसी वक्त भर दे रहे हैं ये सोच के कि उनने गलत फॉर्म भर दिया है तो उनका एक्सेप्ट नहीं होगा। सो आपको बता दूं मैं एक सबसे पहली चीज़ कि आपके लिए करेक्शन डेट भी रखी गई है, 19 से 22 जून के बीच में correction window स्टार्ट होगी, जिसके अंदर अगर आपने अपनी एप्लीकेशन के अंदर कोई मिस्टेक कर दी है सो आप उसको एडिट करके चेंज कर सकते हैं, उसको अपडेट कर सकते हैं, उसके लिए विंडो स्टार्ट खुलेगी ज़रूर, ठीक है। क्योंकि हमेशा एनटीए जो है वो अपनी वेबसाइट खोलता है Correction window के नाम पर, ठीक है। सो जैसा कि हम जब यूजी कोर्सेज़ के बच्चों के लिए बात करें तो उनके लिए भी खुली थी 25 से 31 मई के बीच, तो यहाँ पर आपके लिए भी खुलेगी, तो आप डबल डबल पेमेंट करके डबल डबल फीस मत भरिएगा, इससे आपका मिस्टेक हो जाता है, क्योंकि रिफ़ंड मिलना यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा लगभग इम्पॉसिबल जैसा होता है। रिफ़ंड मिलना बहुत ही कम केस में मिलता है आपको रिफ़ंड। अगर आपने एक्स्ट्रा पेमेंट कर दी है तो आपको मेल बहुत लिखना पड़ता है उन्हें, उसके बाद वो रिस्पॉन्ड करें ना करें कोई गारंटी नहीं होती। तो आपको एक बात याद रखनी है कि अगर आपसे कोई मिस्टेक हुई है तो आपको उसका टेंशन नहीं लेना है, आपको Correction window का इंतज़ार करना है। इन केस कभी-कभी ऐसा भी होता है कि Correction window की डेट दी जाती है और वो खुलता नहीं है Correction window, सो तो भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अपनी एग्ज़ाम तो दीजिए, एग्ज़ाम में आपकी कोई अड़चन नहीं आ रही है अगर उस मिस्टेक से, तो आप अपनी एग्ज़ाम उसी प्रोसीजर में दीजिए। और जब भी भी आपकी काउंसलिंग होती है तो काउंसलिंग के आपके लिए आपको डॉक्यूमेंट्स के साथ वहाँ पर रिपोर्ट करना होता है अपने रिजल्ट के साथ CUET के। तो वहाँ पर जाके आप बोल सकते हैं कि मैंने CUET के एप्लीकेशन में ये मिस्टेक कर दी थी, सो मैं इसको अपडेट कराना चाहता हूँ। तो वहाँ पर जब भी भी आप अपनी यूनिवर्सिटी में जाएंगे तो वो उसको वहाँ पर अपडेट कर देंगे, क्योंकि मैटर वहाँ पर जो करेगा वो आपका मेनली रिजल्ट करेगा। अगर आपने एग्ज़ाम देने दे दी है उसी मिस्टेक में तो उसके कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, ठीक है। ये हमारे करेक्शन की बात थी। अब हम बात करते हैं इनके जो क्या फर्दर डेट्स हो सकती है, ठीक है। सो जो एडमिट कार्ड है इनका, अब देखिए UG courses plus PG courses का साथ में करवाना पॉसिबल नहीं है, बिकॉज सेम सेंटर्स अलॉट होंगे, इससे ज़्यादा सेंटर्स कोई अलॉट नहीं कर सकता, ठीक है। तो जैसे ही यूजी कोर्सेज़ के एग्ज़ाम होते हैं, जस्ट आफ्टर दैट आपको पीजी कोर्सेज़ की डेट्स मिल जाएगी, ठीक है, साइमल्टेनियसली, ठीक है। तो आप ऐसा एक्सपेक्ट करके चलिए कि फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई जब उनका पेपर स्टार्ट होने वाला होगा यूजी के बच्चों का, तब आपके एडमिट कार्ड्स आपको अलॉट हो गए होंगे, ठीक है। और एडमिट कार्ड अलॉट होने के इन बिटवीन टेन डेज़ आप कह सकते हैं, या टेन डेज़ के बाद अप टू टेन डेज़ आपका पेपर आ जाता है, ठीक है। सो आप मान के चलिए कि सेकेंड या फिर सॉरी थर्ड या फिर फोर्थ वीक में, ठीक है। यानी मैं डेट्स की बात करूं तो सत्रह जुलाई के बाद और सत्रह जुलाई के बाद और जुलाई का जो मंथ है जो बचा हुआ जुलाई, सत्रह जुलाई के बाद वहाँ पर आपकी डेट आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, ठीक है। बिल्कुल भी सरप्राइज़ मत होइएगा अगर आप, आप सत्रह जुलाई के पहले भी आ जाए, क्योंकि पेपर जैसे ही यूजी कोर्सेज़ का होगा जस्ट आफ्टर दैट आपका भी कंडक्ट करवाया जा सकता है, ठीक है, सेम मैनेजमेंट में। तो आपको इसके लिए रेडी रहना है कि जुलाई के मिड में ही आपका पेपर आ जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। सो आपको अपनी प्रिपरेशन उस हिसाब से लेकर चलनी है, ठीक है। और रही हमारे बैच के स्टूडेंट्स की बात, तो उन्हें लग रहा होगा अभी हम थोड़ा सा स्लो चल रहे हैं, बट हम इसको स्पीड अप करेंगे। मैं ज़्यादा लेक्चर्स एक साथ आपको प्रोवाइड कराऊंगा सो दैट आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो जाए, और कुछ अच्छे लेवल ऑफ क्वेश्चंस दूंगा मैं आपको, मॉक क्वेश्चंस दूंगा जो आप सॉल्व करेंगे, हम उसको डिस्कस करेंगे सो दैट आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी हो जाए। सो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप आपको कंटेंट पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए as well as bell notification press कर दीजिए, ताकि आने वाली जो वीडियोस हैं काउंसलिंग तक की, रिजल्ट तक की, कैसे आपको एडमिशन मिलेगा, उससे एक एक इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहे बिना किसी डाउट के। सो तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।